दोस्तों, ipl 2025 को लेकर mega auction जारी है और इस mega auction में kolkata knight riders की टीम ने अपने पहले खिलाड़ी को खरीद लिया है। जी हां दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दें कि कोलकाता ने अपने पुराने खिलाड़ी पे ही दांव लगाया और बड़ी बोली लगाकर उसको अपने खेमे में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दें कि kolkata knight riders की टीम ने Venkatesh Iyer को 23 करोड़ 75 लाख रुपए की मोटी रकम में खरीदा है, जबकि Venkatesh Iyer का बेस प्राइस 2 करोड़ रुपये रखा गया था। आप सभी को बता दें कि Venkatesh Iyer को खरीदने के लिए kolkata knight rider और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच में कांटे की टक्कर देखने को मिली और लगातार बढ़ती बोली के चलते Venkatesh Iyer का दाम 23 करोड़ 75 लाख तक पहुंच गया। लेकिन कोलकाता की टीम किसी भी हाल में Venkatesh Iyer को छोड़ने वाली नहीं थी और मोटी रकम अदा करके Venkatesh Iyer को kkr की टीम ने खरीदा है। दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दें कि अब Venkatesh Iyer को खरीदने के बाद kolkata knight rider team के पास 27 करोड़ 25 लाख रुपए बचे हैं ऑक्शन में बाकी खिलाड़ियों को खरीदने के लिए। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दें कि आखिरकार क्यों Venkatesh Iyer पे इतनी बड़ी बोली kkr ने लगाई, उसकी बड़ी वजह दोस्तों ये थी कि पिछले सीजन के फाइनल और सेमीफाइनल मुकाबले में Venkatesh Iyer ने मैच विनिंग पारी खेली थी और दोनों ही मैच में अर्धशतक जमा कर kkr को जीत दिलाई थी। तो दोस्तों, इस मैच विनर खिलाड़ी को kkr कैसे जाने देती? दोस्तों, आप हमें कमेंट में बताएं कि आपको क्या लगता है, क्या इतनी बड़ी बोली लगाकर Venkatesh Iyer को खरीदना kkr ने सही किया या गलत? दोस्तों, अपनी राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।